हम लोग बैदुत आवेश तथा विभाव वाले चप्टर से अगले टॉपिक पर बात करेंगे जिसका नाम है किसी बिद्धु आवेश के कारण बैदु चेतर की तिप्रत है अर्थाथ इंटेंसिटी आफ एलेक्षिक फिल्ट डीटु ए पॉइंट चार्च छीए इसके एक प्लस क्यू आवेश प्लस क्यू आवेश किसी बिंदु पर इस्तित है जिस जिसका माध्यम का पराबायदतान के है अब मान लेते हैं कि यह बिंदु क्या है ओ है यह बिंदु क्या है ओ है अब इस बिंदु से आर मीटर की दूरी पर इस बिंदु से आर मीटर की दूरी पर एक बिन्दु P है एक बिन्दु क्या है P है जिस पर हम लोग 22 छत्र की तिवर्ता E की गणना करेंगे क्या करेंगे E की गणना करेंगे इसके लिए हम लोग माल लेंगे कि मालना बिन्दु P पर एक धन परिछण आवेश Q0 इस्तित है तब कुलाम के नियम से कुलाम के नियम से यह एक दूसरे के उपर बल लगाएंगे तो कैसे बल लगाएंगे एफ बराबर वन अपान फूर पाई अतायलम नॉट इन्टु के क्यू क्यू नॉट बठाके आर इस्पार का क्या करेंगे बल लगाएंगे ठीक है अब इसी हिसाप से हम लोग जानते हैं कि जब इतना बल लगेगा तो हम लोगी अबर इस बिंदू पर बैदू छेत्र की क्रिता है एकी गधना हम लोग बल से करते हैं किससे करते हैं बल से ए बराबर नॉटण है क्या करेंगे यहां पर समी करी एक से महान रख देंगे समिकरण एक से क्यों हो जाएगा यह बराबर हो जाएगा 1 upon 4 5 atylem not k into q q not बटा के r square बटा के q not q not से q not का हो जाएगा कड़ जाएगा तो यह बराबर हमको मिल जाएगा 1 upon 4 5 atylem not into k q बटा के r square यह दिमान ने कि जिस माद्धे में रखा गया है उस माद्धें का परावैदुतां q कमान एक हो ठीक है तो y माद्धे में रखा गया हो आपको पता है कि y का परावैदुतां q होता है तो जाएगा 1 upon 4 by atylem not q बटा के r square ठीक है और यह भी पता है कि आपको 1 upon 4 by atylem not की value क्या होती है बताने की जरूरत है नहीं इस अब जानते हैं आप दोहरा लेंगे ठीक है हाँ और हाँ इसके मात्रक आपको लिखना जरूरी है तो हुनों लिख सकते हैं newton प्रति प्रति कुलान इसका क्या जाएगा यह रहाँ किसी बिंदु आवेश के काराण बैदु छेत्र के तेपता